हेलो फ्रेंड्स, सो इस video में हम object literals के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो जिस तरीके से हम ES5 में ऑब्जेक्ट को डिफाइन करते थे उसमें थोड़ा सा इन्हेंसमेंट किया गया है ताकि हमारे कोड जो लिखने का तरीका है वो थोड़ा और आसान हो जाए, उसके सिंटेक्स को थोड़ा और इजी बनाया गया है। तो इस video में हम जो ES6 में object literals में जो syntax में थोड़े बहुत चेंजेस किए गए हैं मैं उसको डिस्कस करूँगा। तो चलिए चलते हैं अपने कोड एडिटर पे। तो ये लिटरल वर्ड जो है ये कहने का मतलब ये है कि जावास्क्रिप्ट में यदि मान लो कि आप different kind of data store करते हो, कहीं पे आप स्ट्रिंग स्टोर करते हो, कहीं पे आप अरे को स्टोर करते हो, कहीं पे आप बुलियन को स्टोर करते हो, तो जावास्क्रिप्ट को कैसे पता चलेगा कि ये कौन सी वैल्यू है, इसमें बुलियन वैल्यू है या फिर इसमें अरे वैल्यू है या फिर जेसन है या फिर क्या है। ओके, तो इस चीज़ को डिफाइन करने के लिए जो स्टैंडर्ड कीवर्ड यूज किया गया है उसको हम लोग बोलते हैं लिटरल। तो जावास्क्रिप्ट यदि हम object literal को यूज करते हैं तो ऑब्जेक्ट का हमारा syntax क्या होता है कि कर्ली ब्रेसेस के अंदर हम प्रॉपर्टी एंड मेथड को डिफाइन करते हैं। ओके, ये हमारा जावास्क्रिप्ट का लिटरल हो गया कि जावास्क्रिप्ट इस तरीके से डिफाइन होता है। तो इस तरीके से यदि कोड कहीं पे लिखा हुआ मिलता है तो जावास्क्रिप्ट उसको समझ जाता है एंड एज ए ऑब्जेक्ट उसको रेंडर करता है। सिमिलरली यदि आप डबल कोट्स के अंदर किसी वर्ड को लिखते हो तो जावास्क्रिप्ट को ये पता चल जाता है कि यहाँ पे स्ट्रिंग लिटरल यूज हुआ है। ओके, यदि आप ट्रू या फॉल्स वैल्यू लिखते हो तो जावास्क्रिप्ट को पता है कि यहाँ पे बुलियन लिटरल यूज हुआ है। ओके, सो I hope कि आप लोगों को लिटरल वर्ड जो है कंफ्यूजिंग नहीं लगा होगा, लिटरल का मतलब क्या है ये समझ में आ गया। ओके, अब चलते हैं ऑब्जेक्ट पे। तो सिंपली ट्रेडिशनल तरीके में ऑब्जेक्ट को किस तरीके से डिफाइन करते हैं, एक वेरिएबल बनाते हैं, एक्स वाई जेड में एक्स नाम का एक वेरिएबल बना लेता हूँ यहाँ पे, एंड ऑब्जेक्ट में हम क्या करते हैं, प्रॉपर्टी एंड मेथड को डिफाइन करते हैं। तो सिंपली मैं यहाँ पे एक नेम नाम का प्रॉपर्टी बना लेता हूँ एंड इसमें मैंने एक वेरिएबल बना लिया, एक वैल्यू डाल दिया पंकज। ओके, एंड एक मैं मेथड बना लेता हूँ गेट एज। ओके, एंड इसमें हमारा चलेगा एक फंक्शन जो कि रिटर्न करेगा मेरा नाम एंड एज। रिटर्न, यहाँ पे मैं टेम्पलेट लिटरल का यूज कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे जस्ट रिटर्न करवा दे रहा हूँ my name is, and यहाँ पे हम टेम्पलेट लिटरल का यूज करेंगे। तो सिंपली हमें क्या करना होगा, दिस डॉट नेम। ये दिस जो है ना, ये रिप्रेजेंट कर रहा है अभी इस ऑब्जेक्ट को x, okay. And x dot name जब हम करेंगे तो हमारे पास ये वाली वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। And my name is and age is, मैं यहाँ पे रैंडम डाल देता हूँ अपना एज, ओके 26। तो इसे हम लॉग करके देख लेते हैं। सबसे पहले कंसोल डॉट लॉग, मैं पूरे ऑब्जेक्ट को लॉग कर लेता हूँ। ओके, तो आप देख सकते हो कि हमारे पास जो एक्स ऑब्जेक्ट हमने बनाया था वो यहाँ पे लॉग हो गया है एंड इसमें दो वैल्यू आ रही है, एक नेम आ रहा है एंड दूसरा गेट एज आ रहा है। तो आपको पता है कि ऑब्जेक्ट से किसी वैल्यू को कैसे हम गेट करते हैं। जिस तरीके से आप ऑब्जेक्ट के अंदर रहोगे ना, यदि ऑब्जेक्ट के अंदर किसी प्रॉपर्टी को आपको गेट करना है तो आपको ऑब्जेक्ट का नाम लिखना होगा x, but inside this object यदि हम दिस लिखते हैं तो ये दिस जो है इटसेल्फ इस ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करता है। तो दिस डॉट नेम करेंगे तो यहाँ पे नेम आ जाएगा, ओके। बट अगर इस ऑब्जेक्ट के बाहर हमें इस नेम को गेट करना है तो क्या करना होगा, डॉट नेम एंड मैं यहाँ पे नेम एंड गेट एज को भी प्रिंट कर लेते हैं, ओके। तो आप देख सकते हो कि नेम आ गया है एंड माय नेम इज़, ये कुछ एरर दिखा रहा है यहाँ पे जो होना नहीं चाहिए, देखते हैं क्या एरर है। ओके, यहाँ पे हमें फंक्शन को कॉल करना होगा ना। देखिए यदि आप मेथड बनाते हैं ना किसी ऑब्जेक्ट के अंदर, तो ये जैसे मेथड है, मेथड कहने का मतलब यह है कि आप किसी फंक्शन को किसी ऑब्जेक्ट के अंदर बना रहे हो, ठीक है। तो उसे एक्सेस करने के लिए आपको इस तरीके से जिस जैसे हम जनरली किसी फंक्शन को कॉल करते हैं उस तरीके से आपको कॉल करना होगा, ओके। इसको रिफ्रेश कर लेते हैं तो आप देख सकते हो कि अब जैसा कि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वही रिजल्ट यहाँ पे शो हो रहा है, ओके। तो ये हमारा ट्रेडिशनल तरीका था किसी ऑब्जेक्ट को डिफाइन करने के लिए, ठीक है। अब इसमें एक और चीज़ जो ES6 में इंट्रोड्यूस हुआ है कि हम जो वेरिएबल है ना, कोई वेरिएबल मान लो मैं यहाँ पे नेम वेरिएबल बना लिया एंड इसमें मैं कोई वैल्यू डाल देता हूँ हेलो अर्जुन, ओके।
एंड मैं ये जो नेम है यहाँ पे अब हमें डायरेक्ट इस तरीके से कोई वेरिएबल पास करने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट यदि हम नेम को भी पास करेंगे तो ये एक्सेस कर लेगा, ठीक है। तो यहाँ पे यदि हम नेम को पास करते हैं तो नेम क्या होगा, इस ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी हो जाएगी एंड वैल्यू हमारा यही वाला सेट हो जाएगा। ओके, चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमने जो लॉग करा रखा था, यहाँ पे तो हमने एक्स डॉट नेम को करा रखा है ना, एंड यहाँ पे डायरेक्ट हम किसी वेरिएबल को पास कर सकते हैं, जो कि हमारा जो ES5 था उसमें ये सारी फंक्शनलिटी नहीं थी। ओके, इसी तरीके से हम फंक्शन को भी पास कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं फंक्शन बना लेता हूँ वेरिएबल, यहाँ पे मैं क्या प्रिंट करा लूँ, से हेलो। ओके, एंड यहाँ पे हम एक फंक्शन बना लेते हैं एंड ये क्या करेगा, रिटर्न करेगा हेलो डियर। ओके, तो से हेलो को भी हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिंपली इस तरीके से कॉल कर सकते हैं। तो काफ़ी इजी तरीके से हम किसी भी, जैसे यहाँ पे क्या हो रहा है कि सिंपली हम किसी वेरिएबल को बना रहे हैं एंड उसी वेरिएबल को किसी ऑब्जेक्ट का प्रॉपर्टी भी बना पा रहे हैं, जो कि ये ES5 में अवेलेबल नहीं था। ओके, तो यहाँ पे से हेलो को हमने डिफाइन किया है। यदि मैं यहाँ पे से हेलो को लॉक कराऊँ तो ये हमें प्रिंट होना चाहिए, देखते हैं। तो आप देख सकते हो कि हेलो डियर यहाँ से पे ये प्रिंट हो रहा है। तो ES6 में आप ऑब्जेक्ट के जो प्रॉपर्टी है वो ऑब्जेक्ट के ऊपर एज ए वेरिएबल डिफाइन कर सकते हो मेथड को, या फिर किसी प्रॉपर्टी को, किसी मेथड या फिर किसी प्रॉपर्टी को आप इस ऑब्जेक्ट के बाहर डिफाइन करके एंड उसे डायरेक्ट इसमें इम्प्लीमेंट कर सकते हो। ओके, सो आई होप कि ये video आपको पसंद आया होगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। Thank you.